तो क्योंकि Mr. McMahon retire हो चुके हैं इसलिए अब वो सब सुपस्टास return आ सकते हैं जो Mr. McMahon की वज़े से WWE में return नहीं आ रहे थे और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं सुपस्टास के बारे हम बात करेंगे पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहीएगा Mr. McMahon ने 1982 में उनके खुद के फादर Vincent J. McMahon से WWEF को खरीद लिया और उसके बाद से WWE को बड़ा से बड़ा बनाती चले गए और साल 2022 में जब Mr. McMahon 77 साल के हो चुके थे फिर भी Mr. McMahon का पूरा ध्यान WWE की तरफ था लेकिन अभी हाल में हुई controversy की वज़े से जिससे ये बात सामने आई कि Mr. McMahon का फिर किसी फॉर्मर WWE employee के साथ चल रहा था जिसे छुपाने के लिए उन्होंने 12 मिलियन डॉलर्स दिये थे ये controversy जब से सामने आई Mr. McMahon ने पहले WWE की CEO की position से resign किया और उसकी कुछ महीने के बाद जब الزाम एक के बाद एक बढ़ते चले गए तो Mr. McMahon ने retire होना जादा स Tesla हमेशा उनका होता था और WWE की सारी storylines भी जाद तर हमेशा उनके देख रिक में ही होती थी लेकिन अब WWE का creative control विंस McMahon के दमाद यानि की Triple H के पास चला गया है और इसलिए अब वो सब superstars return आ सकते हैं जिनकी Mr. McMahon से नहीं बनती थी और वो Mr. McMahon की वज़े से WWE में return नहीं आना चा storylines जो कि Mr. McMahon ही decide करते हैं वो पसंद नहीं आ रही थी और उन्होंने Mr. McMahon को बहुत बार समझाने ही कोशिश की थी कि Mr. McMahon ने उनकी storylines को change करें लेकिन Mr. McMahon Dean Ambrose को भले ही जादा पैसे offer कर रहे थे पर उन्हें अच्छी storylines नहीं डे पारे थे और इसी reason से Dean Ambrose WWE से चले गए थे ल वैसे कि आप लोग Dean Ambrose यानि कि John Moxley का return WWE में फिर से देखना चाओ या नहीं कॉमेंट करें सबसाश शेयर करें और The Finn Bray White जिनने last year WWE ने अचानक से fire करके fans को shock कर दिया था वो भी इस साल return आ सकते हैं वैसे भी Finn ने बहुत बार hint दिया है कि वो return आने वाले हैं और क्योंकि Finn Finn ने AEW के साथ कोई contract sign नहीं किया है इसलिए chances है कि Finn दुबारा से WWE में return आ जाएं और अब Mr. McMahon के जाने एक बात इस बात के और ज्यादा chances हैं कि The Finn Bray White का return fans को देखने मिले या तो SummerSlam 2022 में या ठीक उसके बात वैसे अगर The Finn Bray White SummerSlam 2022 में ठीक Roman की तरह return आते हैं जैसे Roman SummerSlam 2020 में return आए थे तो आप लोगा क्या reaction होगा comment करें कि सबस्क्राइब करें और मैं आप से जल्दी मिलूँगा लेकिन तब तक के लिए good bye